नमस्कार दोस्तों, धारास किचन में फिर से आपका स्वागत है। आप सभी को पता ही है कि धारास किचन मेरी चैनल है और रिसेंटली मैंने इसका नाम चेंज किया है और धारास किचन में से मैंने इसे Dhara Joshi Vlogs कर दिया है। definetly मैं आपके साथ कुकिंग वीडियो शेयर करूंगी ही, पर साथ में मैं अपना पूरा दिन भी शेयर करूंगी, कुछ DIYs और कुछ होम रेमेडीज़ भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो आशा करती हूँ दोस्तों कि अब तक जितना प्यार आपने मुझे दिया है ऐसे ही ये आगे और मुझे मिलता जाएगा। तो आशा करती हूँ आपको ये मेरा वीडियो भी अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिएगा। अब तक नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए दोस्तों Vlog स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज के इस Vlog में मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही हेल्दी और टेस्टी एक रेसिपी, और उसके अलावा मैं ये भी शेयर करूंगी कि हम आयुर्वेदिक शैम्पू घर पर कैसे बना सकते हैं हमारे हेयर फॉल जो हमें हो रहा है उसे रोकने के लिए। तो मैंने ये शैम्पू बनाया। definetly हम अलग-अलग आयुर्वेदिक शैम्पू की रेसिपी देखते ही रहते हैं, पर अगर हम इसे इस्तेमाल कर रहे हैं और उसका रिजल्ट हमें कैसा मिल रहा है ये आप इस Vlog में देख सकते हो। रिसेंटली मैंने ये आयुर्वेदिक शैम्पू बनाकर शुरू करना स्टार्ट किया है। तो आफ्टर 2-3 मंथ्स मैंने क्या फील किया, मेरे हेयर में क्या चेंजेस मुझे लगे, मैं आपको ये शेयर करूंगी। तो चलिए Vlog स्टार्ट करते हैं।
आधा बंच palak को हमने अच्छे से धो लिया है और इसे बारीक काट लिया है। हम बना रहे हैं आज palakdhoklikisabzi। तो लेंगे हम बाउल में salt ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। इसे मिक्स करके 5 मिनट के लिए इसका जब तक पानी निकले ना तब तक साइड में रख देंगे। बनाएंगे ग्रेवी, लेंगे प्याज, लहसुन, हरी मिर्च और अदरक और इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। तो ये लीजिए 5 मिनट हो गए हैं, इसका water रिलीज़ हो गया है। तो उसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी पेस्ट जो अभी हमने बनाई है वो ऐड करेंगे हम इसमें बेसन। मैंने इसमें 1/4 cup भर के बेसन लिया है। तो दोस्तों आप ना आधा cup भर के बेसन ज़रूर से ऐड करिएगा तो dhokli अच्छी बनेगी। तो हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है और oil लगाई हुई, ग्रीस की हुई ट्रे में इसे हमने ऐड कर लिया है। कढ़ाई में लिया है हमने तेल, उसमें ऐड करेंगे ज़ीरा, एक बड़ी इलायची और एक टुकड़ा हम दालचीनी का ऐड करेंगे।
उसमें हमने पीसी हुई पेस्ट ऐड करनी है और बिल्कुल ही लो फ्लेम पर इसे थोड़ा सा हमें कुक होने देना है। अब ऐड करेंगे मसाले, लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर ज़्यादा या कम अपने पसंद के अनुसार ले सकते हैं। dhaniya jeera powder ऐड किया है और थोड़ा सा garam masala, थोड़ा सा salt ऐड करेंगे ग्रेवी के हिसाब से और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक कि इसका oil रिलीज़ होना स्टार्ट ना हो जाए। तो आप देख सकते हो मसाले ग्रेवी के साथ भुन गए हैं। अब इसमें हम दो टमाटर की प्योरी ऐड करेंगे जिसे हमने पीस लिया है। फिर से हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर जब तक कि इसका oil रिलीज़ ना हो पकाना है। थोड़ी देर बाद हम इसके बीच में कटोरी रखेंगे जिसमें हमने पानी रखा है और उसके ऊपर हम ट्रे रखेंगे जिससे कि एक ही चीज़ में हमारी ग्रेवी भी पक जाएगी और हमारी जो dhokli है वो भी अच्छे से स्टीम हो जाएगी। तो इसे 15 से 20 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम में हमें पकाना है और dhokli को एक बार चेक कर ले। 20 मिनट के बाद हमारी dhokli का बैटर रेडी है। इन सारी चीज़ों को हम निकालेंगे। ग्रेवी आप देख सकते हो अच्छे से कुक हो गई है, तो इसे हम मीडियम फ्लेम पर बॉईल होने देंगे तब तक हमारी dhokli भी ठंडी हो जाए। Dhokli ठंडी हो जाए उसके बाद हम इसे काट लेंगे। ये स्क्वायर पीसेस तैयार है हमारे। आप देख सकते हो मेरा बेसन थोड़ा सा इसमें कम हुआ है और palak की क्वांटिटी ज़्यादा, तो dhokli हमारी इस तरीके से बनी है। आप बेसन की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखिएगा। तो इन सारे स्क्वायर पीसेस को हम ग्रेवी में ऐड कर देंगे, इसे अच्छे से मिलाएँगे और लो फ्लेम पर इसे ढक्कन ढककर हमें पाँच मिनट के लिए कुक होने देना है, जिससे कि dhokli के अंदर भी ग्रेवी के सारे फ्लेवर बैठ जाए। तो ये लीजिए पाँच मिनट हो गए हैं और ग्रेवी हमारी बनकर तैयार है, dhokli की सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है। तो इसे गर्मा-गर्म हम सर्व करेंगे। आप इसे बाजरा रोटी के साथ या फिर पराठे और चपाती के साथ सर्व कर सकते हैं। खिचड़ी के साथ भी खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए दोस्तों, अब आगे बनाते हैं हम आयुर्वेदिक शैम्पू। तो शैम्पू के लिए यहाँ पर चाहिए हमें, ये है सूखे हुए आंवला, ये है अरीठा और अरीठा के बीज हमने निकाल लिए हैं। तो यहाँ पर सारे जो हमने चीज़ें ली हैं उनका मेज़रमेंट हमें सेम ही रखना है, जिससे कि 100-100 ग्राम हमने सारी चीज़ें ली हैं। और ये है shikakai. Shikakai दिखने में ऐसी होती है दोस्तों, आप एक बार देख लें, ये कहीं पर भी आपको अवेलेबल हो जाएगी जहाँ पर आयुर्वेदिक चीज़ें मिलती हो। तो इन सारी चीज़ों को हमने अच्छे से पीस लिया है।
यहाँ पर लेंगे हम तीन लीटर पानी। तीन लीटर पानी में हमें ये तीनों चीज़ें ऐड करनी है और इसे हमें मीडियम फ्लेम पर आधे घंटे तक अच्छे से चलाते हुए कुक होने देना है, जिससे कि ये जो पाउडर है उसके सारे अच्छे गुण हैं वो पानी में मिक्स हो जाए। तो इसे हमें कांस्टेंट आधे घंटे तक मीडियम फ्लेम पर चलाते रहना है। और इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट हम ऐड करेंगे, जिसकी वजह से हमारा जो ये शैम्पू है वो बिल्कुल ही शैम्पू के जैसा ही थोड़ा सा चिपचिपा सा हमें लगेगा। तो ये है अलसी। अलसी भी हमने 100 ग्राम ही ली है, इसे भी हमने पीस लिया है और इसे भी हम पतीले में ऐड कर देंगे। तो ये चार चीज़ें हमने इस्तेमाल की है शैम्पू में। तो मीडियम फ्लेम पर हमें इसे 30 मिनट तक अच्छे से कुक होने देना है। तो इसे बिल्कुल ही चलाते जाएं। तो वैसे दोस्तों, आप अपने हेयर के लिए अगर कोई आयुर्वेदिक सोप या शैम्पू यूज़ करते हैं तो वो कौन सा करते हैं मुझे कमेंट सेशन में ज़रूर से बताएं। अब इसे हमें छान लेना है और याद रखिए दोस्तों, इसे गर्मा-गर्म ही हमें छानना है। तो पूरी प्रोसीजर मैंने आपको दिखाई है, इसे कपड़े से भी छान लेंगे। तो ये लीजिए, हमारा छाना हुआ शैम्पू बनकर तैयार है। तो दोस्तों, आप इसे दो से तीन महीने तक कांच की बोतल में स्टोर कर सकते हैं। एक छोटी सी कांच की बोतल में हम इसे निकालेंगे, जिससे कि ये बोतल हम हमारे बाथरूम में रख सकें। बाकी का जो शैम्पू है वो बड़ी कांच की बोतल में भर के आपको रख देना है। तो आज का Vlog यहीं तक था। Thanks for watching दोस्तों।